नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आज के खास इंपॉर्टेंट वीडियो में। आप देख रहे हैं Support For Success24। Career से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। मैं हूं राहुल रंजन। शुरू करते हैं आज के खास अपडेट वीडियो। हर एक तरह की जेन्युइन वीडियो ही इस चैनल पे मिलती है, तो लीजिए वीडियो को शुरू करते हैं।
gram panchayat व्यवस्था के बारे में समझना जितना महत्वपूर्ण है, उतना ही महत्वपूर्ण इसके इतिहास को जानना भी होता है। तो आइए आज के इस वीडियो में gram panchayat के इतिहास को समझेंगे, जो कि एग्जाम के लिए भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है और जानकारी के लिए तो बहुत ही रोचक होगा। इतिहास की बात कर ले तो प्राचीन इतिहास से ही ग्रामीणों की एक अपनी व्यवस्था रही है, जो कि धीरे-धीरे मुगल सल्तनत काल में आते आते जिस समय राजशाही शासन काफ़ी ज़्यादा वर्चस्व में आ गई, जिससे ये धीरे-धीरे दबने लगी। अंग्रेजी शासन आते आते इस पर काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ा, जिससे ये बहुत ही दब गई। जब हमारा देश पुनः आज़ाद हो गया, आज़ादी के उपरांत जब संविधान निर्माण की बात होने लगी, संविधान तैयार होने लगा, उस समय डॉक्टर भीमराव अंबेडकर नहीं चाहते वो पुरानी व्यवस्था जो पुरानी प्राचीन में थी उसको पुनः कंटिन्यू इस व्यवस्था में लागू किया जाए। लेकिन महात्मा गांधी इसको बहुत ही ज़्यादा मांग किए। महात्मा गांधी चाहते थे कि gram panchayat व्यवस्था को पुनः लागू किया जाए, जो कि ग्रामीणों के एक छोटे-छोटे कस्बे तक ये अधिकार आ जाए। लेकिन संविधान के अनुसार ये राज्य के विधानसभा तक ही इसको सीमित किया जाता था। लेकिन इसको लगातार मांग के बाद संविधान के अनुच्छेद के 40 में रखा गया, जो कि नीति निदेशक तत्वों के अंदर आता है। इसका मतलब जो राज्य चाहे इसको लागू करना अपने ढंग से, वो अपने तरीका से कर सकता है। इस राज्य के ऊपर छोड़ दिया गया। नीति निदेशक तत्वों की कार सरकार के ऊपर होती है। उसके बाद इसकी मांग लगातार बढ़ने लगी। लेकिन जब ये सबके ऊपर छोड़ दिया गया तो राजस्थान पहला राज्य बना जो कि सर्वप्रथम महात्मा गांधी के जन्मदिन 2 अक्टूबर के ही दिन उन्नीस सौ उनसठ में इसे लागू किया, जो कि राजस्थान के नागौर में इस व्यवस्था को सर्वप्रथम शुरू किया गया। उसके बाद में इसकी मांगें लगातार होने लगी, जो कि उन्नीस सौ सत्तावन में त्रिस्तरीय panchayat व्यवस्था की मांग बलवंत मेहता समिति, बलवंत मेहता समिति एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, आप ये भी याद रखिएगा। बलवंत मेहता समिति में तीन स्तरीय का मतलब हुआ ग्राम, ब्लॉक और जिला, ये तीन भाग में अधिकार को दिया जाए, इसकी मांग की गई। उसके बाद पुनः इस पे मांग पे मांग होती रही। 1977 में फिर अशोक मेहता समिति की मांग की गई, जिसमें अब हुआ कि दो स्तरीय की ही मांग की गई कि कम से कम ब्लॉक और जिला स्तर तक ही अधिकार दिया जाए इस gram panchayat व्यवस्था को। उसके बाद में मांग फिर बढ़ने लगी। 1985 में जीबी के राव समिति, इसकी मांग कुछ अलग तरीका से हुई। ये कहा गया कि केंद्र की जो शक्तियां हैं उसको केंद्र स्तर से लेकर विकेंद्रीकरण की जाए, यानी कि जो भी फंड जो भी डिस्ट्रीब्यूट होते हैं वो सबको विकेंद्रीकृत एकदम नीचे स्तर तक लाया जाए। उसमें कुछ इस तरीके से मांग की जिसको केंद्र स्तर से विकेंद्रीकरण कहा जाता है। जीवी के राव समिति 1985। उसके बाद में पुनः एक साल बाद 1986 में सिंहवी, थोड़ा सा लिखने में मिस्टेक है, सिंहवी समिति में संविधान की दर्जा की मांग की गई। अब बोला गया कि केवल नीति निर्देशक तत्वों में इस तरह से करने इनफ नहीं है, इसके लिए अब विशेष व्यवस्था संविधान में लिखी जाए जो कि हर एक राज्य एक तरीका में इसको लागू करे। तो यहाँ पे आप देख लिए। उसके बाद में सारी मांगे को मद्देनजर रखते हुए संविधान संशोधन फाइनल हो ही गया। तिहत्तरवां संविधान संशोधन 24 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को किया गया। आप समझ सकते हैं क्या मकसद था, याद भी आपको परीक्षा के दृष्टि से रखना होगा। भाग 9 इसमें जोड़ा गया, अनुसूची 11 जोड़ा गया और अनुच्छेद 243 से लेकर 243 ओ तक, कोडिंग में ए बी सी डी करके ओ तक, यानी कि 16 अनुच्छेद। अनुसूची 11 में 24 कार्य हुए जो कि कृषि के बारे में लिखा गया, सिंचाई, पशुपालन इत्यादि जैसे जो ग्रामीण क्षेत्र के कार्य हैं उसकी महत्व महत्व दी गई अनुसूची 11 में। इस तरह से अब एक संवैधानिक रूप में इसमें व्यवस्था को लिखा गया और लागू किया गया, जो कि वर्तमान में त्रिस्तरीय व्यवस्था जिला, ब्लॉक एवं ग्राम तक उस अधिकार को ला ही दिया गया, यानी कि वह पंचायती व्यवस्था को शुरू कर दिया गया। उसमें भी एक छोटी सी कंडीशन रख दी गई, क्योंकि एक और मांग जो दो स्तरीय की हुई थी, तो कहा गया कि 20 लाख से कम जिस राज्य की जनसंख्या है वो राज्य दो स्तरीय लागू कर सकता है। इस तरह की बात हुई, लेकिन आज तो सब लगभग सब 20 लाख से अधिक है। परीक्षा के लिए भी महत्वपूर्ण है, महिलाओं को एक तिहाई आरक्षण दिया गया, यानी कि 100 में 25 महिलाओं का सीट आरक्षित कर दिया गया। लेकिन बिहार एक ऐसा राज्य, पहला राज्य है जो कि 100 में 50 महिलाओं को आरक्षण दिया सीट में लड़ने के लिए इलेक्शन, और एस सी एस टी को जनसंख्या के अनुसार उसमें आरक्षण एस सी एस टी को मिलेगी। उम्र सीमा मिनिमम 21 वर्ष निर्धारित किया गया। एक डाटा है जिसको आप एक और वीडियो में देख लिए होंगे, यहाँ पर वो ward sadasya और sarpanch यानी कि gram panchayat स्तर का प्रमुख होता था mukhiya. यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यदि ब्लॉक स्तर, तो यहाँ पे ब्लॉक स्तर का प्रमुख हुआ जिसको प्रमुख बोलते हैं आपके ब्लॉक में, जिसका चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से होता है, या panchayat समिति आपके panchayat से जीत के जाते हैं और प्रमुख को ये लोग मिलके चुनते हैं। जिला पार्षद जीत के जाते हैं जो कि जिला स्तर पे होते हैं, आपके panchayat से ये भी जीत के जाते हैं और अपने जिला में जाकर एक अध्यक्ष को चुनते हैं, जिला अध्यक्ष जिसको बोलते हैं। और जिला अध्यक्ष के साथ अब इन सब के साथ एक सरकारी आदमी कार्य करने के लिए होता है mukhiya के साथ, जिसको बोलते हैं vdo, village development officer, gram sevak का नाम आप अपने कई क्षेत्रों में बिहार में gram sevak बोलते हैं, आप सुने होंगे।
उसके बाद में यहाँ पे bdo जो कि ब्लॉक लेवल पे ये सरकारी आदमी होते हैं जो कि ब्लॉक लेवल पे ये देख रेख करते हैं और ब्लॉक लेवल पर जनप्रतिनिधि सबसे हेड प्रमुख होते हैं। वहीं जिला स्तर पर सबसे हेड जनप्रतिनिधि जिला अध्यक्ष होते हैं, ये ग्रामीण क्षेत्र से जो लोग चुन के आते हैं। और उसके बाद में इनकी देख रेख यानी कि इनके साथ एक सरकारी आदमी जो कि इस व्यवस्था को में कोई गड़बड़ी यानी कि सरकार का एक आदमी रहता है जिसको ceo बोलते हैं। तो आशा करते हैं आज का ये वीडियो एक इतिहास से लेकर अब तक में आप बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। फिर मिलते हैं नई इंटरेस्टिंग रोचक वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।